गांग और अंगबाद स्थित एक कंपनी में काम करते समय अचानक ब्लास्ट हो गया इस हाथ से में आदा दर्जन करमचारी आग की चपेड में आकर गंबीर रूप से घायल हो गये जिनने उबचार के लिए पलवल के नागरिक हस्पता लाया गया जहां उनकी स्थिति को गंबीर देखते हुए डॉक्टरों द्वारा उन्हें हाईर सेंटर के लिए रैफर कर दिया गया कंपनी में कारियरत करमचारी की माने तो कंपनी में पेंट शॉप में कुछ करमचारी काम कर रहे थे इस दोनान अचानक पेंट शॉप में ब्लास्ट हो गया और आग की चपेट में आकर छे करमचारी गंबीर रुप से गायल हो गई इस आचसे में छे करमचारी आग की चपेट में आकर बूरी तरह से जुलस गए करमचारीयों ने इस आचसे कर जिम्यदार कंपनी परबंदकों को बताया है वहीं ब्लास्ट की सुचना मिलते ही मौके पर दमकल विभाग की गाड़ी और प्लीस भी पहुंच गई कड़ी मशक्कत के बाद दमकल विभाग की गाड़ीयों ने आगपर काबू पाया फिलाद इस मामले में पुलीस जांच में जुट गई ब्लास्ट होने के कारणों का भी पता नहीं लग पाया है पुलीस जांच के बाद ही मामले की असर सचाई सामने आप आएगी और सरकार्य होस्पिटल से आगे ले जाने की मना कर रहे हैं लोग कौन मना कौन कर रहा है यह हमारे जो विचार अबिया के आएं बोल रहे कि हां से आगे नहीं जाएंगा और उनको बहुत ज़्यादा तकलिफ हो रही है उनको बड़िया टीटमेंट चाहिए और उसकी कारवाई एक करनी रहें लोगों तो अभी और कोई ज्यादा लोगों के बारे में पता चल गया को और तो नहीं है वापर कंपनी की बहुत बड़ी लापर वाई है